आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपका chapter 12, chapter 12 आपका CRPC की बात करता है कि section 154 से लेके 176 तक की बात करता है, अब यह 154 और 176 आप मान लिजिए CRPC का सोल, यानि कि आपका सबसे important, most important जैसे अगर IPC की बात करता है, IPC में murder और culpable homicide जैसे important है, वैसी मान लिजिए, chapter 12 आपका बहुत important, जिसमे sections आते हैं 154 से 176 तक, chapter 12 बात करता है, information to the police and their power to investigate, यानि कि information किसको, police को, ठीक है, और दूसरी बात ये करता है, पुलिस की, आपको पुलिस को information देना, और दूसरी बात करता है आपका, कि investigate करने का, तो अब आप इसमें हम बात पढ़ते हैं, देखिए हम आने आपको पहले भी इस चार्ट में बताया था, ये पुलिस को F.I.R. दर्ज करवाई, ठीक है, यानि कि पुलिस के पास F.I.R. दर्ज हो गई, अब यहां के बात क्या होगा, यहां के बात आपका जो यह वहां से लेके, यहां तक का, यानि कि यहां तक का, बेल वाले मैटर को करते हैं, मेन बात इन में इन ही की है, ठीक है, चार्ट शिर्स से पहले पहले की, यानि कि यहां से लेके यहां तक, कुछ जैसे 154 तो आपका ही सबसे पहले सेक्शन F.I.R. क्या होता है, क्या नहीं होता, तो इनकी बात करता है, ठीक है, इसमा कुछ सेक्शन आपका यहां प तो 154 से लेके 176 के section ये करते हैं, चार्षेट तक की बात करते हैं, यहां तक के sections की बात करते हैं, और इसमें हमें यही पढ़ना है कि अगर पुलिस ने आपकी affair दर्ज नहीं करी, तो क्या होगा? आप किसके पास जा सकते हैं, किसके पास नहीं जा सकते हैं, आपका police investigate कैसे करे हैं, जिसके वैसे वाकील में और पुलिस में थोड़ा सा difference होता है, यहां से, ठीक है, non cognizables क्या होते हैं, यह वाला पार्ट जो है आपका, यहां तक का जितना भी है, यहां तक discuss करना है, ठीक हैं, कि जैसे अगर आप information जो देते हैं, पुलिस को, वो आपके police को information दी गई, F. होते complaint नहीं होती है, तो हमें यह सब पढ़ना है, ठीक हम इसे next class में one section 154 से शुरू करेंगे,